दोस्त दोस्त ना रहा से ये दोस्ती हम नहीं। तो देखा आप लोगों ने जैसे कि Delhi Capitals ने ऋषभ पंत को रिप्लेस किया है KL Rahul से, क्या ये डाउनग्रेड है वो तुम लोग डिसाइड करो, मेरे पे मत छोड़ो कुछ भी, क्योंकि कुछ डिसीजन तुम लोग भी लो, मुझ पे ही मत छोड़ दो, वो सब छोड़ो अभी। अब हम लोग ये बात करेंगे कि कैसे Delhi Capitals ने Mazak Mazak me ऑक्शन में बहुत Achi Team Bana Li है। मैं पर्सनली बोलूँ कि Delhi Capitals अगर ये सीज़न भी नहीं जीत पाती है या नेक्स्ट सीज़न, तो मुझे लग रहा है कि उनके लिए फ्यूचर में भी और टफ होते जाएगा जीतना। Delhi Capitals ने एक साल तुम लोगों को याद होगा जब वो लोग बहुत लकी थे, पता है कि रबाडा, ऑनरिक नॉर्किया, इन दोनों का प्राइम आया था Delhi Capitals के लिए। Delhi Capitals एकदम वन साइडेड टीम हो गई थी। अनफॉर्चुनेटली वो लोग हार गए थे, शायद फाइनली हारे थे मुंबई से। वो साल श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, वो ये बॉलिंग में नॉर्किया और ये लोग सब प्राइम में खेल रहे थे, बहुत मज़ा आ रहा था Delhi Capitals को देखने। पर उसके बाद फिर हमने देखा कि Delhi Capitals की टीम थोड़ी डाउनग्रेड होती गई। टीम्स अच्छी थी तो पर परफॉर्म नहीं कर रहे थे, जब स्पिनर परफॉर्म कर रहे थे तो फास्ट बॉलर परफॉर्म नहीं कर रहे थे, जब दोनों परफॉर्म कर रहे थे तो बैट्समैन परफॉर्म नहीं कर रहे थे। पर इस साल इन लोगों ने हमारे टकलू भाई जैसे Delhi Capitals के ओनर है, जिसको हर एक फ्रेंचाइज में उंगली करने की आदत है, सब में उंगली करके उनकी बिड बढ़ाने की आदत है, सब प्लेयर महंगे करके देना। दे, देखा जाए तो ये ऑक्शन की स्ट्रेटेजी अगर अच्छी है कि सामने वाले को महंगे में चिपका रहा था, पर सच बताऊं तो ये साल ऐसी टीम लग रही है कि ये लोग टॉप फोर या प्लेऑफ में तो आ ही सकते हैं। उसके बाद क्या होता है देखो, बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है, उन लोगों ने Starc को साइन कर दिया दस ग्यारह करोड़ में, उन लोगों के पास नटराजन है लेफ्टी बॉलर। सिर्फ अभी ये है कि इनको इंजरी ना हो तो वो बहुत बेटर हो जाएगा। आ, फिर इन लोगों का जो है बॉलिंग लाइनअप बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। उसके बाद इन लोग के पास कुलदीप है, फिर अक्षर है। देखो ये चार बॉलर, फिर एक मुकेश साइन किया था कुमार, मुकेश मुकेश कुमार, तो ये पांच बॉलर ही तुमको बीस ओवर दे देंगे, ऐसे ही दे देंगे तुम लोगों को बीस ओवर। और इन लोगों को ओवर रेट का भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि अक्षर बहुत फास्ट बॉलिंग करता है, पाँच पाँच मिनट के अंदर पूरा ओवर खत्म कर देता है, ढाई मिनट में, तीन मिनट में। कुलदीप यादव फास्ट बॉलिंग करता है, जल्दी जल्दी अपने ओवर निकालता रहता है, तो इन लोग को ओवर रेट का भी टेंशन नहीं होगा। पर क्या Starc वापस ये चीज़ हमको करके दिखाएगा रिपीट में इस साल Delhi Capitals के साथ? देखो कर तो सकता है क्योंकि अभी छः महीना पहले ही तो उसने ये सब किया है, बाकी छः महीना और है, तो ऐसा नहीं है कि उसको एज का कुछ इशू है। Starc को बहुत अच्छे एकदम प्राइस में पड़ा है, ग्यारह करोड़ तो वर्थ है, जो चौबीस करोड़ में आईपीएल जिता सकता है तुम लोगों को, इतना प्रेशर लेकर भी फाइनल प्लेऑफ्स में ऐसे ऐसे विकेट्स निकाल सकता है, वो भी ट्रेविस हेड के, अभिषेक शर्मा के। तो यार तुम लोग ग्यारह करोड़ में तो उसको भरोसा कर ही सकते हो दिल्ली वालों।
तो यार अभी बैटिंग की बात करूं मैं पहले तो पहले सबसे पहले मुझे लग रहा है कि फैफ डुप्लेसी जो है वो ओपनिंग तो नहीं करेगा। अगर तुम लोगों के दिमाग में ये है कि फैफ डुप्लेसी ओपनिंग करना चाहिए राहुल के साथ, तो ऐसा नहीं होगा, पर ऐसा हो सकता है। पहले जेक फ्रेजर मैगुर्क जो एकदम पावर प्ले का प्लेयर है, देखो मैं उसको एक सीजन के ऊपर जज नहीं करूंगा, उसने अच्छा किया था, पर ये साल क्या वो रिपीट कर वो कर पाएगा? देखो फेरोज शाह कोटला में कोई कोई मैचेस में कर लेगा, पर मुझे नहीं लग रहा है कि वो ओवरसीज अवे मैचेस में, मतलब ओवरसीज नहीं अवे मैचेस में ये सब करेगा। तो यार देखा जाए ना तो पूरी डिपेंडेंसी जो है ना बैटिंग की, वो वापस राहुल पे ही है। उन लोगों की बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है, पर बैटिंग उतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी तुम लोगों को लग रही है। सच बात करूंगा, टीम बहुत अच्छी बनाई है उन लोगों ने, Delhi Capitals ने टीम अच्छी बनाई है, पर बैटिंग अगर तुम लोग देखो, जब जेक फ्रेजर मैगर्क और KL Rahul ओपनिंग करेंगे, इन केस ये जेएफएम फेल हो गया तो फैफ डुप्लेसी आएगा ओपनिंग पे राहुल के साथ, फिर जेएफएम जाएगा बेंच पे, जो उसका हाइप होगा पूरा खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैं पर्सनली बोलूँ तो तीन नंबर पे इन लोग को हैरी ब्रुक को भेजना चाहिए। मैं नहीं चाहूंगा कि तीन नंबर पे अभिषेक पोरेल आए और उसके बाद हैरी ब्रुक, और देखा जाए तो हैरी ब्रुक के बाद है इन लोग के पास स्टब्स। तो ये दो ओवरसीज प्लेयर पे तुम लोग डिपेंड हो रहे हो नंबर चार और नंबर पाँच पे, जो बहुत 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 रिस्की है इंडियन पिचेस पे। वो भी हैरी ब्रुक, चलो एक या दो मैच वो खेलेगा पूरे साल में, अच्छी वाली मतलब, पर मैं उस पर हर मैच पे डिपेंड नहीं रहूंगा, या तो ब्रुक्स बचाए या तो स्टब्स बचाए, ये मैं नहीं करूंगा। तो इसलिए मैं चाहूंगा कि जेएफएम और राहुल ओपनिंग करें, नंबर तीन पे ब्रुक आए, नंबर चार पर वापस अभिषेक पोरेल जो इंडियन कोर है। तुम लोग देखो तो इंडियन कोर इतना स्ट्रांग नहीं है Delhi Capitals का, अगर हम लोग देखो तो देखो यही है ना, इंडियन कोर इतना स्ट्रांग नहीं है। फिर डायरेक्ट नीचे अक्सर है इंडियन कोर में, वो भी ऑलराउंडर है, तो बैटिंग में हर मैच परफॉर्म करेगा वो भी हम लोग नहीं देख सकते हैं। तो अल्टीमेटली देखा जाए ना तो पूरा जो ये डिपेंडेंसी है पूरा KL Rahul पर आ गया है, KL Rahul पर प्रेशर भी है। पर एक चीज़ की दाद देनी पड़ेगी Delhi Capitals के वो टकलू भाई को जो ओनर है, उन्होंने ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर दोनों बहुत महंगे में चिपकाया है लखनऊ को और पंजाब को, और खुद KL Rahul साइन किया है उसने सिर्फ चौदह करोड़ में। देखो अगर वो लोग सत्ताईस करोड़ में जा सकते हैं तो बार्गेन हुआ ना, KL Rahul तो चौदह करोड़ में फिर बार्गेन ही है मैं बोलूँगा। तो Mazak Mazak me इन लोगों ने टीम तो अच्छी बनाई है, स्टब्स बहुत अच्छा प्लेयर है, पर क्या वो कंसिस्टेंट है? हैरी ब्रुक अच्छा प्लेयर है, आजकल उसका फॉर्म बहुत अच्छा है इंग्लैंड में, पर क्या वो इंडिया में कंसिस्टेंट रहेगा? एक दो मैच खेलेगा ये प, ये तो है ही, और मुझे लग रहा है केकेआर के सामने ही खेलेगा, ऐसा सौ उसने मारी है पहले, पर क्या ये लोग कंसिस्टेंट है? KL Rahul और जेक फ्रेजर मैगर्क अगर स्टार्टिंग के दो ओवर में आउट हो जाते हैं, फिर इन लोग का मिडिल ऑर्डर कौन संभालेगा? एक छोटा बच्चा अभिषेक पोरेल, तो इसलिए इन लोग का बैटिंग जो स्ट्रेंथ है वो हल्का सा एवरेज है, सच बताऊंगा तो। मुझे नहीं लग रहा है कि ये लोग 200 वाली टीम होगी कोई Delhi Capitals. हाँ 200 बनेगा जब जेक फ्रेजर मैगुर्क जो है वो छः ओवर में 80 तक स्कोर पहुंचा दे राहुल और वो, तब जाकर धीरे धीरे बनेगा। पर मुझे लग रहा है कि थोड़ी बैटिंग जो है थोड़ी एवरेज है, ढीली है, हल्की सी ढीली है। पर इन लोग का अगर बॉलिंग देखें तो ये लोग कोई भी टोटल डिफेंड करना मुझे लगता है कि कर सकते हैं, क्योंकि अक्षर और कुलदीप ये तो एकदम इन लोग के प्ले कार्ड है, कभी भी यूज़ कर सकता है राहुल इनको, और बहुत अच्छी तरह भी यूज़ कर सकता है। नटराजन और Starc ये जो तुम्हारे ओवर डालेंगे, नटर नट्टू तो बीच में आएगा तो वो मिडिल ऑर्डर्स तुम्हारा मिडिल जो है वो ओवर्स जो है वो संभाल लेगा, अच्छा इकोनॉमिकल बॉलर है। स्टार्टिंग में Starc और मुकेश कुमार से कराएंगे क्योंकि नया बॉल उनके पास ही जाएगा। तो यार देखो बॉलिंग बहुत अच्छी है, स्टब्स एक दो ओवर दे सकता है बीच बीच में अगर कुछ हो गया समझो तो फिर बॉलिंग अच्छी है, वो लोग डिफेंड कर लेंगे टोटल, पर बैटिंग में थोड़ा मार खा रही है Delhi Capitals. मुझे पर्सनली लग रहा है कि प्लेऑफ के चांसेस है, जीतना बहुत मुश्किल है, पर प्लेऑफ टॉप फोर के चांसेस हो सकते हैं, टॉप फाइव टॉप फोर, वो भी KL Rahul की कैप्टनसी और उसके बैटिंग फॉर्म में पूरा डिपेंड करता है। सेम गोज टू बॉलर्स के फॉर्म में। तो मिडिल ऑर्डर ठीक ठाक है, आ, तो फिर इसलिए अगर हम लोग को Delhi Capitals को अगर रेटिंग देनी हो तो मैं इन लोगों को आ, दूंगा बॉलिंग के बेसिस, बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है तो मैं इन लोग को दूंगा 6.5 या 7, ऐसे ही तुम लोग समझो। Delhi Capitals टीम बहुत अच्छी है पर बैटिंग में थोड़ा ढीली है, बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है, तो इसलिए मुझे लग रहा है कि Delhi Capitals टॉप फोर प्लेऑफ्स के लिए लड़ेगी पहले। और तुम लोग को क्या लगता है तुम लोग भी मुझे बता सकते हो, कमेंट्स में बताओ तुम्हारा ओपिनियन क्या है। Delhi Capitals ये साल क्या करेगी, जीतेगी तो नहीं, मुश्किल ही जीतेगी, पर क्या करेगी तुम लोग को प्लेइंग इलेवन तुम लोग बता सकते हो। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। gyanpelusunny को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट दिखाते रहो, शेयर करो वीडियो दोस्तों के साथ।